यहाँ पर हमने एक चौकोर पीस लिया हुआ है, आप देख सकते हैं हमने टापटा सिल्क फैब्रिक लिया है, जिसकी हम चौड़ाई की बात करेंगे। जो हमारी चौड़ाई होगी फैब्रिक की 19 इंच होगी। देखिए 19 इंच हमारी इसकी चौड़ाई होगी। और इसकी लंबाई की बात करेंगे तो इसकी जो लंबाई रहेगी हमारी 12 इंच लंबाई रहेगी। यहाँ पर आप लोगों को मैं एक potlibag बनाना बता रही हूँ। और इसके साथ हम एक कॉटन लाइनिंग लगाएंगे, सेम इसी साइज़ की कॉटन लाइनिंग हम कट करेंगे। देख सकते हैं हमने कट करी है। सिर्फ हमने अपनी जो चौड़ाई है, सॉरी लंबाई है इस कॉटन लाइनिंग की, वो दो से ढाई इंच कम रखी हुई है। और हम यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा लेंगे, सीधी तरफ रखते हुए लाइनिंग को। देख सकते हैं सीधी सिलाई लगा ली है हमने। फिर बाद में हम इसे अंदर की तरफ इसे पलट देंगे। इसे हम दूसरी की छोर की तरफ मिलाते हुए पलट लेंगे। और ये ऊपर की तरफ हमारा ये प्लेन पार्ट रहेगा, जो यहाँ लाइनिंग नहीं आएगी। यहाँ हम डोरी डालेंगे अपनी potlibag में। तो इसी तरह से हमने लाइनिंग अटैच कर ली है। और ये स्पेस हमारा जो छूटा हुआ है यहाँ पर हम डोरी डालेंगे। देखिए ये हमारा ढाई इंच का स्पेस रह गया है। और यहाँ पर हम एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। ये जो जितना हमें दिख रहा है नीचे की तरफ मिला देंगे और यहाँ से एक सीधी लाइनिंग, सीधी सिलाई लगाने के बाद देखिए हम इसे खोल लेंगे और इसके ऊपर की तरफ हम इसे एक डेढ़ इंच छोड़ देंगे और उसके बाद हम इसमें लेस को अटैच करेंगे। तो इसे ओपन करने के बाद हम इसमें सीधी सीधी लेस को लगाएंगे। देखिए हमने ये ऐसे रखते हुए हमें लेस लगानी है, एक के बाद एक लाइन लगा लेंगे हम लेस की नीचे तक। देखिए ये हमने लेस अटैच कर ली है, सीधी लाइन लगाते हुए हमने इसमें लेस अटैच कर ली है। और इसे हम दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा खुला छोड़ देंगे, जो हमारे दोनों छोर होंगे लेस के, हम उन्हें खुला छोड़ देंगे। ऐसे ही हम पूरे नीचे तक लेस लगा लेंगे, अटैच कर लेंगे पूरे चौकोर पीस पर। देखिए अब हमें क्या करना है कि ये लेस अटैच हो चुकी है हमारी। अब हम आपस में दोनों को देखिए ये खुले रखे हुए हैं जो साइड, इन्हें हम अंदर की तरफ कर देंगे दोनों तरफ से, और ये हम इसे मिला लेंगे, दोनों छोर को आपस में मिलाएंगे और यहाँ पर हम एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। इसलिए हमने छोड़ी थी क्योंकि ये सिलाई में दबे ना। देखिए हमने सिलाई लगा ली है सीधी। अब हम इसे सीधा कर लेंगे।
अब हम इसे इतना नीचे तक ले जाएँगे कि ऊपर जो हमारी डोरी डालने के लिए स्पेस है वो बची रहे और ये जो हमारे जॉइंट्स हैं हम इन्हें स्टिच कर लेंगे आपस में। आप इसे सुई धागे की मदद से भी स्टिच कर सकती हैं। ये हमारा नीचे का पार्ट होगा। देखिए हमने यहाँ पर सीधी स्टिचिंग लगा ली है। ये हमारी डोरी डालने के लिए स्टिचिंग लग गई है। ये जॉइंट्स भी अटैच हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, नीचे के पार्ट के लिए हमने टू सर्किल कट करे हैं जो सात इंच सात बाय सात के हैं और एक में हमने फ्यूजिंग पेपर पेस्ट करी हुई है एक सर्किल पर और एक पर नहीं। अब यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे और इसे पलट लेंगे। हमने थोड़ा सा यहाँ पर खोला हुआ है साइड से और ये इसमें हमने छोटे छोटे नॉचेस लगाए हुए हैं। अब हम इसे पलट लेंगे ताकि ये फिनिशिंग से हमारा पलट जाएगा। देखिए इसे हार्ड करने के लिए हमने इसमें फ्यूजिंग पेपर पेस्ट करा हुआ है जिससे इसके नीचे का पार्ट हार्ड रहे और देखने में भी बहुत फिनिश्ड लुक दे। अब हम इसे भी सुई धागे की मदद से इसे भी स्टिच कर लेंगे। अब हमें क्या करना है, इसके नीचे पार्ट को अटैच करना है। देखिए इसकी बॉटम पार्ट में भी हमने एक सिलाई लगा ली थी कपड़े को मिलाते हुए फिनिशिंग के लिए। अब हम इसे स्टिच करेंगे। यदि आपको इसे स्टिच करने में प्रॉब्लम होती है तो आप इसे सुई धागे की मदद से स्टिच कर कर सकते हैं चारों तरफ से और इसके बाद आप इसमें स्विंग मशीन मशीन से सिलाई लगा लें, स्टिच कर लें। और इसे सुई धागे की मदद से अटैच करना बहुत ही आसान होगा। ये बहुत ही इजी प्रोसेस रहेगी आपको सर्किल अटैच करने के लिए। इससे ऊपर नीचे नहीं होगा। यदि आपका ऊपर का पार्ट बड़ा लगता है आपको तो आप उसमें प्लेट्स डाल सकते हैं, टक कर सकते हैं। देखिए हमने स्टिचिंग मशीन से इसमें सिलाई लगा ली है। अब हम इसका हैंडल बनाने वाले हैं तो हमने एक सिंपल सी लेस ली है। लेस थोड़ी सकरी है तो दोनों लेस को मिलाते हुए हमने बीच में इसमें जिग जैग सिलाई लगा ली है तो दोनों हमारे पार्ट अटैच हो जाएंगे और इसकी चौड़ाई देखिए बढ़ चुकी है। तो अब हम इसे हैंडल के रूप में इसे हम यूज़ करेंगे अपनी potlibag पर। हम इसमें साइड से देखिए इसमें अटैच कर लेंगे हम इसे दोनों तरफ से। और यहाँ पर हमें ये ध्यान रखना है डोरी जहाँ पर हम डालेंगे वह जगह पर स्टिचिंग ना हो। देखिए हमने ये हैंडल अटैच कर लिया है। अब हमें क्या करना है, दोनों तरफ से साइड में जो साइड हमारी ज्वाइंट है वहाँ दो होल कर लिए हमने और दो दो होल हम दोनों तरफ कर लेंगे तो चार होल हो जाएंगे। और अब हम इसके अंदर से डोरी डालेंगे। सेफ्टी पिन की मदद से हम इसमें डोरी डाल लेंगे। ये हमने यहाँ पर रेडीमेड गोल्डन डोरी ली हुई है। अब हम इसे अंदर डाल लेंगे। आप चाहें तो खुद से पाइपिंग डोरी बना कर भी डाल सकते हैं, जैसा आप बनाना चाहें।
देखिए हमने डोरियाँ डाल ली हैं दोनों तरफ से। यहाँ पर हमने कुछ कौड़ियाँ ली हुई हैं, कौड़ियों में होल करे हुए हैं, हम इन्हें आपस में टक करेंगे। हमें इन्हें सिंपल टक करना है, नीचे की तरफ से थोड़ा सा हमें छोड़, इसका छोड़ देना है और सुई धागे की मदद से हमें इसे टक कर लेना है। आप चाहें तो इसकी जगह कुछ और भी अटैच कर सकते हैं। इसके होल में डालते हुए हम ऐसे अटैच करते जाएंगे, एक के ऊपर एक, इसे टक कर लेंगे हम। ऐसे ही हम इसमें चार चार कौड़ियाँ चारों डोरी में हम इसमें लटकन के जगह अटैच करेंगे। देखिए जैसे ये हमने दो अटैच करी हैं, बाकी और भी अटैच करेंगे हम और चारों में हम ऐसे ही अटैच कर लेंगे। देखिए हमने ये इसमें पूरा अटैच कर लिया है, इसे लॉक कर देंगे। देख सकते हैं हमने इसमें चारों में ये अटैच कर ली हैं। अब हम इसे खींचते हुए बांध देंगे। देखिए इसके बाद हमें क्या करना है, जो हमने ये जगह छोड़ी हुई थी छोरों पर, हमें यहाँ पर ट्रेसल लगानी है। तो ट्रेसल हम क्या करेंगे, डायरेक्ट लेस के लगा लेंगे। सिर्फ हम लेस को कट करेंगे और आपस में फोल्ड करते जाएंगे और यहाँ पर जो हमने थोड़ी-थोड़ी जगह डोरी में छोड़ी हुई थी वहाँ पर इन्हें अटैच कर लेंगे। सुई धागे की मदद से हम इसे भी अटैच कर लेंगे। ये बहुत ही सिंपल है। आप इसकी जगह कोई रेडीमेड लटकन या कुछ भी लगाना चाहते तो वो लगा सकते हैं। यहाँ पर हमने इसी को कट करके लगाया हुआ है। ये भी हमने कुछ डेकोरेट की चीज़ें ली हुई हैं इसको डेकोरेट करने के लिए। ये भी कौड़ी जैसा है सिंपल, इसे भी हम यहाँ अटैच कर रहे हैं और इसे हमें बेल्ट में भी अटैच करना है अपनी। और हमने इसे क्या किया है कि इसे हमने छोटे-छोटे मोती लिए हैं और इसे डोरी में डालते हुए आठ से दस मोती डाल के एक नीचे की तरफ ये डाला हुआ है और बाकी यहाँ पर ऐसे टक किया हुआ है। ऐसे हम यहाँ पर छोड़ थोड़ी थोड़ी दूरी पर इसे लगा लेंगे। कौड़ियाँ भी लगाएंगे इसकी जगह पर, हम ये भी लगा लेंगे। देखिए हमने यहाँ कौड़ियाँ भी लगाई हुई हैं जैसे कि आप देख रहे हैं। और बेल्ट में अब हमें इसे अटैच करना है। बेल्ट में हम क्या करेंगे, सीधे हमें इन्हें ऐसे लेना है और यहाँ पर टाँकते जाना है।
ऐसे हम इसे टाँक लेंगे पूरे बेल्ट पर। ऐसे ही हमारा potlibag बन करके रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। अब मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में एक क्रिएटिव आइडिया के साथ। Bye bye.